नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे आज के नई वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? I hope ठीक ही होंगे। भगवान आप लोगों को स्वस्थ रखे, मस्त रखे। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं slicepay pay later ऐप के बारे में एक बार फिर से। अगर आप लोग slicepay pay later ऐप को इस्तेमाल करते हैं तो slice की ऐप में दोस्तों एक नई अपडेट आई है जो कि आप लोगों को शायद जो है पसंद नहीं आने वाली है। जैसे कि दोस्तों मुझे खुद वो अपडेट जो है पसंद नहीं आई है। दोस्तों ये जो अपडेट है वो slice pay की जो ऐप है उसमें एक फीचर है slice borrow, यानी कि जहां से दोस्तों आप लोग पैसे अपने बैंक के अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके अंदर दोस्तों यहाँ पर इन लोगों ने एक नई अपडेट आई है। ये अपडेट जो दोस्तों अच्छी नहीं है, थोड़ी आप लोगों के लिए बुरी है। ये सुनकर दोस्तों शायद आप लोग slicepay pay later ऐप के बोरो वाले फंक्शन को, बोरो वाले फीचर को शायद इस्तेमाल करना थोड़ा सा दोस्तों बंद कर दें। लेकिन दोस्तों बता दो, अगर वीडियो पर नए हैं, चैनल पर नए हैं तो वीडियो कर दिए लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब, ताकि हमारी वीडियोस की अपडेट जो है वो आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को मैं शुरू करता हूँ। आप लोगों ने अपनी slicepay pay later वाली जो ऐप है उसको ओपन कर लेना है। अब जैसे आप लोग उसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आप लोगों ने slice borrow वाला दोस्तों जो फीचर है वहाँ पर जाना है। वहाँ पर दोस्तों आप लोग जैसे जाएंगे तो आप लोगों को देखिएगा दोस्तों कि वहाँ पर slicepay borrow वालों ने कैपिंग लगा दी है। कैपिंग का मतलब ये है कि दोस्तों आप लोग slicepay borrow से पैसे जो अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करते थे, पहले जो था दोस्तों आप लोग मिनिमम सौ रुपये आप लोगों को अपने अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र कर सकते थे, लेकिन अब जो है कम से कम पाँच सौ रुपये आप लोग अपने slicepay borrow से अपने बैंक के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर पाएंगे। पाँच सौ रुपये से नीचे का अमाउंट आप लोग अपने slicepay borrow से अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर आप लोगों को स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा कि मैंने slice borrow से दोस्तों सौ रुपये ट्रांसफ़र करने की कोशिश करी तो यहाँ पर लिखा आ गया minimum borrow amount is five hundred rupees. दोस्तों बता दूं पहले जो अमाउंट था वो सौ रुपये का था कि मिनिमम आप लोग बोरो जो है सौ रुपये कर सकते हैं, लेकिन अब जो है आप लोग मिनिमम बोरो पाँच सौ रुपये कर पाएंगे। तो यहाँ पर ये अपडेट मेरे को इसलिए अच्छी नहीं लगी। मान लीजिए मुझे इस महीने सिर्फ सौ या डेढ़ सौ या दो सौ रुपये की ही नीड है, लेकिन मुझे कम से कम पाँच सौ रुपये दोस्तों यहाँ पर बोरो करने पड़ेंगे। अब मैं पाँच सौ रुपये यहाँ पर बोरो करूँगा तो उसमें मुझे पाँच सौ रुपये के ऊपर चार्जेस लगाए जाएंगे। वहीं पहले अगर मैं सौ रुपये बोरो करता हूँ या मुझे सौ रुपये की या डेढ़ सौ की ज़रूरत होती थी तो मुझे डेढ़ सौ रुपये के ऊपर ही चार्ज देना पड़ता था। लेकिन अब आप लोगों को मिनिमम अमाउंट पाँच सौ रुपये ही यहाँ पर बोरो करना पड़ेगा और पाँच सौ रुपये के चार्जेस जो हैं दोस्तों आप लोगों को पे करने पड़ेंगे। अब कुछ लोग ये सोचेंगे कि अभी हमें तो हम तो पाँच सौ रुपये से ज़्यादा ही बोरो करते हैं, लेकिन दोस्तों इन फ्यूचर जो है जाकर आप लोगों को कभी ना कभी एक टाइम ऐसा आता है कि आप लोगों को शायद slice borrow की ज़रूरत ना पड़े या कम पड़े, लेकिन तब आप लोगों को पाँच सौ रुपये बोरो करने की ज़रूरत, पाँच सौ रुपये ही बोरो करने पड़ेंगे। तो चार्जेस देते हुए थोड़ा दोस्तों दिल में दुख होता है, दर्द होता है कि हाँ भाई एक्स्ट्रा चार्जेस जो हैं वो पे करने पड़े हैं। बाकी दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसे लगी हमारे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।